देश की तरक्की में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है चुनी हुई सरकार, चाहे वो देश की हो, प्रदेश की हो, ज़िले की हो, और उस सरकार की चुनाव प्रक्रिया में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है EVM मशीन्स, जिसके द्वारा हम वोट डालते हैं और इससे सरकार चुनी जाती है। लेकिन एक काफ़ी लंबे टाइम से EVM की जो मशीन्स हैं उन पर एक आरोप लगते जा रहे हैं कि उनको हैक किया जा सकता है, उनको टेम्पर किया जा सकता है अपने सुविधा के अनुसार जो अधिकारी होते हैं या नेता होते हैं उनका उपयोग अपने पर्सनल फ़ायदे के लिए, चुनाव जीतने के लिए करते हैं। तो आइए आज उसी विषय पर हम बात करते हैं। मैं आपको समझाता हूं कि क्या EVM वाकई में हैक की जा सकती है, EVM को टेम्पर किया जा सकता है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Tech Gadgets. जैसा कि हम जानते हैं कि 1999 से लेकर अभी तक राज्य के चुनाव में, सरकार चुनाव में, आम चुनाव में EVM Machine का प्रयोग किया जा रहा है। इससे पहले बैलेट पेपर का उपयोग किया जाता था। हमें याद है कि पेपर हुआ करते थे, उन पे अलग-अलग प्रत्याशियों के नाम, उनका चुनाव चिन्ह लगा होता था, उस पर ठप्पा लगा के उसको फोल्ड करके हम बैलेट बॉक्स में डाला करते थे। पहले 1999 से पहले ऐसे बैलेट पेपर से चुनाव किए जाते थे, लेकिन 1999 में EVM Machine आई और चुनाव फिर उसके द्वारा संपन्न किए जाने लगे। बीच-बीच में evm tampering पर सवाल भी उठते रहे, लेकिन उसका कोई प्रूफ नहीं मिला कि उनको टेम्पर किया जा रहा है। लेकिन जो एक भरोसा है EVM Machine पर, उसको पक्का करने के लिए election कमीशन ने VVPAT machine, voter verified paper audit trail की शुरुआत की, जिसके द्वारा Voting Machine के बाद इस मशीन में से एक पर्ची निकलेगी ताकि आपको पता चल जाएगा कि आपने जिस कैंडिडेट के आगे का बटन दबाया है क्या वाकई में उस कैंडिडेट को वोट गई है। और अगर हमने जिसको वोट दी है और उसी के आगे की पर्ची निकली तो ये साबित हो जाता है कि हाँ, कोई tampering नहीं हुई है, कोई हैकिंग नहीं हुई है, EVM Machine बिल्कुल ठीक है। लेकिन उसके बाद भी ये सवाल उठ रहे हैं, तो आज हम इस पर बात करते हैं कि क्या EVM को टेम्पर किया जा सकता है। टेम्पर करने का मतलब है कि EVM Machine में एक छोटी सी माइक्रोचिप कोई लगा दी जाए या मालिशियस सॉफ्टवेयर कोई डाल दिया जाए जिससे उसमें प्रोग्रामिंग में कोई गड़बड़ी की जा सके, लेकिन ऐसा बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है। जो मॉडल वन की EVM मशीन्स थी जो 2006 तक बनाई गई थी, उनमें सभी जो टेक्निकल फीचर्स थे वो उन सबको ठीक ठाक बनाया गया था कि उनको हैक ना किया जा सके। लेकिन उसके बाद भी 2006 में कुछ ये सुझाव लाए गए कि उन मशीनों की EVM मशीनों को और भी ज़्यादा सिक्योर किया जा सके। 2006 के बाद से इनमें की कोड भी एनेबल करना शुरू कर दिया, जिससे कि बिल्कुल रियल टाइम में जैसे आपने बैलेट यूनिट में अपनी वोट डाली, उसी तरह रियल टाइम में ही कंट्रोल यूनिट में वो आपकी वोट बिल्कुल फिक्स हो जाती है, उसमें कोई उसके बाद छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। और हमारे यहाँ की जो EVM है वो कंप्यूटर से किसी भी तरह से कंट्रोल नहीं की जा सकती है, वो एक स्टैंड अलोन मशीन है। सिर्फ जो मशीन है सिर्फ वही एक मशीन है, उसके अलावा उसको इंटरनेट से, वाईफाई से, ब्लूटूथ से, किसी भी वायरलेस कनेक्टिविटी से उसको नहीं जोड़ा गया, जिसकी वजह से उसे टेम्पर नहीं किया जा सकता। एक तो रही बात ये, दूसरी अब ये कहते हैं कि जो मैन्युफैक्चरर है, जहाँ पे मशीन बन रही है, क्या वहीं से उनको टेम्पर नहीं किया जा सकता, वहीं से मैनिपुलेट नहीं करके नहीं किया जा सकता? तो भैया ये तो वही बात हुई कि जैसे चार पाँच साल पहले कोई मशीन बनी और छः सात साल बाद कोई चुनाव होने हैं, तो आपको मशीन वाले को जिसने मशीन बनाई है, जो मैन्युफैक्चरर है, उसको पहले से पता कि भैया आ, कौन सा प्रत्याशी किस जगह से किस नंबर पे उसका नाम Voting Machine में आएगा वो पहले से सेट करके रखे, तो भैया ये तो पॉसिबल देखो नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से ये वाला जो मैन्युफैक्चर वाला डाउट है वो भी क्लियर हो गया कि इस तरह से उसको मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता। और फिर ये कहते हैं कि पुरानी मशीनें काम में लाई जा रही हैं, वो मानक पर खरी नहीं है, उनको जो पुरानी मशीनें हैं उनको कुछ समय बाद उनके सिक्योरिटी फीचर्स इतने अपडेट नहीं रहते तो उनको टेम्पर्ड किया जा सकता। तो ऐसा नहीं है। एक जो electronic voting machine की जो एज होती है वो पंद्रह साल होती है, पंद्रह साल के बाद उसको खुद ही नष्ट कर दिया जाता है जो Voting Machine है, और उसकी चिप को चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर या फिर उसका रिप्रेजेंटेटिव खुद उपस्थित होकर जो मैन्युफैक्चरर है उसकी फैक्ट्री के अंदर इसको नष्ट करवाया जाता है, जिस मशीन की एज पंद्रह साल से ज़्यादा हो जाती है। तो ये डाउट भी नहीं है। एक सवाल फिर ये उठते हैं कि क्या जो हमारे यहाँ की EVM Machine है उसमें फॉरेन टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है? तो भैया देखो ये है कि जो EVM हमारे यहाँ बनती हैं वो हमारे देश में दो ही जगह बनती हैं, एक तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो कि बंगलुरु में है और दूसरी है electronics corporation of India limited जो कि हैदराबाद में, जो भी भारत के अंदर ही है और जिनमें सिक्योरिटी लेवल के सभी मानकों का ठीक तरह से पालन किया जाता है ताकि कोई बाहरी गड़बड़ उनमें ना की जा सके। तो अब ये क्वेश्चन उठते हैं जो डेवलप्ड नेशंस हैं, जो यूएस है और यूरोपियन यूनियन है, उनमें EVM को डिसकंटिन्यू क्यों कर दिया? तो हम ये जान लेते हैं कि जो वहाँ पर जो electronic voting machine थी वो कंप्यूटर के द्वारा उनका संचालन किया जाता था, जिनमें ब्लूटूथ वाईफाई से कनेक्टिविटी थी, जिसकी वजह से उसको हैक किया जा सकता था। उसमें कुछ कुछ समय बाद कुछ दिक्कतें आने लगी थी, उनमें ये पता चलने लगा था कि इनको हैक किया जा सकता है, इस तरह से इसमें परेशानी आने लगी थी, इसलिए वहाँ पर उनको डिसकंटिन्यू कर दिया। लेकिन भारत में जो Voting Machine है वो किसी भी तरह से कंप्यूटर से लिंक है ही नहीं, उनको ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं किया जा सकता, उनको वाईफाई से कनेक्ट नहीं किया जा सकता, उसमें कोई एक्सटर्नल मोबाइल की चिप वगैरह इस तरह का कुछ भी नहीं डाला जा सकता। तो उस तरह से आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए कि उनको इस तरह से कुछ टेम्पर्ड किया भी जा सकता होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये कुछ मोटे-मोटे कारण थे जिनकी वजह से हम ये पता कर सकते हैं कि हाँ भैया Voting Machine जो भारत की हैं उनको टेम्पर नहीं किया जा सकता, उनको हैक नहीं किया जा सकता, आपका वोट आप जहाँ पर दोगे वहीं पर जाएगा। लेकिन फिर भी भैया देखो है तो ये मशीन ही, ठीक है। अभी तक की जो हमारी ईवीएम्स है उनमें तो अभी इस तरह का टेम्पर का या हैकिंग का कोई इशू नहीं है, लेकिन हाँ भविष्य में हो सकता है कुछ ऐसे कोई तोड़ निकाल लिए जाए कि इनको हैकिंग किया जा सकता, तो उसके बारे में आगे पता चलेगा। लेकिन अभी तक के लिए आप निश्चिंत रहिए कि EVM में आ, कोई हैकिंग है इस तरह का बिल्कुल भी कुछ नहीं है। तो बस यही था। तो आपको भी electronic voting machine के बारे में कोई जानकारी चाहिए या फिर थोड़ा बहुत मुझसे कुछ मिस हो गया या आपको कुछ और सवाल करने हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, आपको लगता है कि ये जानकारी आपके काम आएगी, तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।